बेटे एक तरकीब बताऊंगी मैं बाल बढ़ने की क्योंकि अक्सर लड़कियों के बाल घन में कम रहते हैं बड़े पतले महीन होते हैं तो आप क्या कीजिए मेथी दाना जिसे बोलते हैं पीली मोटी मेथी वो एक 2 मुठी मेथी लीजिये और उसको एक रात के वक्त पानी में भिगा दीजिये और सुबे मे उसका पानी नितार दीजिये और उसके बाद जो मेथी दाना है, एक मलमल के कपड़े में उसको पोटली बना के कहीं लटका दीजे, ऐसी जगा जहां पानी आप डालें, तो पानी नीचे से गिर जाए, फिर आगो रोज आना उसको पानी छिनकते रहें उसके उपर, कपड़ा खुश्क ना हो, तो ऐसे में दो दिन के बाद आप उसको खोलिए, तो उसमें कॉपल फुट जाएगी, जब सुब में कॉपल फुट जाए, तो आप घर के अंदर किसी जगा धूप नहीं निकले, छाओं के अंदर उसको सुखा लीजे, जब वो पूरे सूख जाए, खनक, पूरे सूख जाए, पहले मे मेथि दाने के वैसा तो आप उसको ग्रैंड़ में पीच लीजे बारि, पीच के एक बोतल लीजे, काच की बोतल, वो बोतल मे worms में मेथि दाना छाड़ नटीजगे, पिसाव डानने के बाद अब उसमें खोषग कईallas खॉपरे का तेल जालतिए, और उसमें घृत्ड़ और वो एक दिन की पूरी धूप दो दिन की धूप में उसके अंदर कलर छोड़ेगा वो लाइट क्रीम कलर का हो जाएगा तेल और उसमें एक खिसम की ही काएगी मेथी की बो आएगी तो किसी को भी वो मेथी की बो पसंद नहीं आएगी आपको खुद अच्छा ने तो रात के वकद तेल डाल लीजे और खुब अच्छा ऐसे बाल खोलिए जड़ में ऐसा हाथ तेल में डाले और ऐसे ऐसे अपने बालों की जड़ों में चोब लगा लीजे पूरे पूरे सर में तह बतह सारे बालों में लगा लीजे और उसके बाद आप सुबे में अगर आपका तक्या खराब हो तो कपड़ा कपड़ा सर पे लपेट लीजे और सुबह में नहा लीजे कम से कम वीक में दो दिन हफता इत्वार आप जुरूर लगाए इंशालला आप देखेंगे एक महेने के अंदर आपके बाल घने और बाल गम हैं तो बाल दूबने हो जाएंगे इंशाला इंशाला